कांग्रेस पार्टी एक डूबता हुआ जहाज है। जिस प्रकार से मैं आपको बताना चाहूँगा कि 2019 के अंदर देश की जनता ने कांग्रेस को विपक्ष में बैठाने का काम किया था, विपक्ष का नेता बना था और जब 2019 का चुनाव आया तो उसके अंदर कांग्रेस को विपक्ष का नेता भी देश की जनता ने स्वीकार नहीं किया।
पार्टी जिसको भी यहाँ पर जिताऊ कैंडिडेट समझेगी, किसी को भी जिताऊ, जिसको भी कमल का सिंबल दे देगी, उसी के साथ में हम सब लोग रहेंगे और उसी को लोग हम इस बार यहाँ से साठ पार के नारे में जिता कर भेजेंगे।
भाई जो जो सैनी समाज के लोग हैं, जैसे प्रेमचंद सैनी है, साहब सिंह सैनी बाहर का नेता है, वो यहाँ आकर जो है राजनीति कर रहा, तो उसका उसको हमारा सैनी समाज मान ही रहा।
सरकार पहले भी आपके साथ थी, आज भी है और भविष्य में भी।
जो व्यक्ति चुनाव निकाल सकता है ऐसा समझेगी। इशारा आप अपनी तरफ करना चाह रहे हैं या किसी किसी और की तरफ इशारा करना चाहिए, ये बता दीजिए जरूर आप। चलिए, मैं ये जानना चाहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी महिलाओं का सम्मान करती है क्या? इस पूरे ग्यारह विधानसभाएं हरिद्वार जिले की हैं, उस पूरे विधानसभा में से किसी महिला को टिकट होगा या नहीं होगा?
चूँकि प्रेमचंद सैनी यहाँ के रहने वाले नहीं, अखिलेश जी प्रेमचंद सैनी जो है कपूरी गांव के रहने वाले हैं, जिला सहारनपुर के। उनका और उनके ऊपर इतने आरोप लगे हैं, वो तो वैसे ही कांग्रेस में चलेगा। उनका यहाँ ना कोई पहले आधार था ना अभी आधार है।
तो कारण तो यही है ना कि हर एक पार्टी का काम सिर्फ और सिर्फ इतना है कि किसी भी तरीके से भाई वोटर्स को लुभाया जाए, वोटर्स को समझाया जाए, वोटर्स अपने पास आ जाएं और प्रॉफिट मिल जाए। दोस्तों आप सभी का नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं द Newswala Network. जैसा कि आप सभी को पता है कि चुनाव के दौर में सभी जितने भी राजनीतिक दल हैं अपने अपने अलग-अलग वर्ग के सम्मेलन करना शुरू कर चुके हैं ताकि लोग आकर के पार्टियों से जुड़े, लोग कहीं ना कहीं जो भाई अलग-अलग पार्टी को, पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं उनसे जुड़ करके वोट देने का काम करें। फाइनली मैं कह रहा हूं आपसे कि ये जो कार्यक्रम हो रहा है, कार्यक्रम क्या है, लेकिन एक चीज़ और जानना चाहता हूं मैं कि उद्देश्य क्या है कि वोटर्स आपको आप जुटाने की कोशिश कर रहे हैं आप।
भारतीय जनता पार्टी का जो हो सब प्रत्येक विधानसभा के अंदर सम्मेलन कराए जा रहे हैं। उसी क्रम में ये ओबीसी वर्ग का सम्मेलन जो हो आज Kaliyar Vidhansabha में हो रहा है, जिसकी जिम्मेदारी हम लोगों को दी गई। तो हम लोग भारतीय जनता पार्टी के समर्पित कार्यकर्ता उसी के सापेक्ष हम एक भारतीय जनता पार्टी के द्वारा के तत्वाधान में जो, जो हो एक ओबीसी वर्ग का सम्मेलन यहाँ पर आयोजित करा रहे हैं।
ऐसे सम्मेलन जो है कभी बार-बार होते नहीं है, लेकिन जब चुनाव आता है ऐसे सम्मेलनों की बाढ़ से आ जाती है। तो यह सम्मेलन कराने का मतलब कहीं ना कहीं यही तो है कि भाई किसी भी तरीके से वोटर्स को लुभाया जाए, वोटर्स आ जाएं और वोट दे दें।
भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता समर्पित होता है और उसको किसी भी समय आप चुनाव में ले जाए वो हर समय जोश में भरा हुआ होता है।
कार्यकर्ताओं की बात अलग है, लेकिन जनता, जनता को लुभाने का काम भी तो किया जाता है।
सब कोई लुभाने का, भारतीय जनता पार्टी कोई लुभाने का काम नहीं करती, सींचा सजा और साधा एकदम काम करती है और बिल्कुल स्पष्टता ट्रांसपेरेंसी के साथ में काम करती है। आप समझ सकते हैं कि हमारे माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने 27% एजुकेशन में भी जो ओबीसी समाज को आरक्षण दिया है और कितना बड़ा काम उन्होंने किया कि आज हमारे ओबीसी समाज के बच्चे बढ़ चढ़ कर आगे अपना हिस्सा ले सकते हैं और अच्छे अच्छे जगह पढ़ सकते हैं।
इसलिए जो हमारा भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता समर्पित होता है और समर्पण के साथ में काम करता है। हम लोग बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी के साथ में आते हैं और कभी भी आप चुनाव ले जाओ, चुनाव में प्रत्येक भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हर समय जोश से भरा रहता है और इस बार साठ पार का नारा तो उत्तराखंड में साठ पार कर देंगे।
मैं ये जानना चाह रहा हूँ, Kaliyar Vidhansabha में चूँकि दावेदारी है आपकी और आज ही दो कार्यक्रम हुए, एक ओबीसी का सम्मेलन हो रहा है, दूसरा सैनी समाज का सम्मेलन हो रहा है।
नहीं, सैनी समाज का सम्मेलन की जिसकी आप बात कर रहे हैं, वहाँ पर तो वो जो हो आप देख लीजिए उसमें जो कितना सैनी समाज वहाँ पहुँचा है, वो तो एक कांग्रेस का सम, वो हो रहा है, सैनी समाज का नहीं हो रहा है।
कांग्रेस, मैं मैं ये देख रहा हूँ कि सैनी समाज कहीं ना कहीं कांग्रेस की तरफ जा रहा है, आप बीजेपी से दावेदारी कर रहे हैं, स्थितियाँ परिस्थितियाँ तो बिगड़ेंगी ना।
नहीं नहीं नहीं, सैनी समाज का जितना भी हमारी भारतीय जनता पार्टी का जो वोट है वो मोस्टली नब्बे परसेंट हमारा सैनी समाज का वोट भारतीय जनता पार्टी के साथ रहता है। उसके लिए प्रत्येक लोगों को मैं यहाँ से संदेश देना चाहता हूँ, वो निश्चित रहे भारतीय जनता पार्टी के पास ही रहेगा और भारतीय जनता पार्टी को समर्पण के साथ लगे रहते हैं। भारतीय जनता पार्टी को
लेकिन Kaliyar Vidhansabha में भाई सैनी को ही टिकट दिया जाता है और मैं देख रहा हूँ कि अगर सैनी सम्मेलन हो रहा है तो और कांग्रेस में इतना भाई सम्मेलन होना तो कहीं ना कहीं भाई सैनी को ही टिकट होना है तो वो जो वोट्स हैं वो वोट्स कहीं ना कहीं कांग्रेस की तरफ शिफ्ट होते हुए नजर तो आई रही है साफ साफ।
नहीं नहीं, हमारी भारतीय जनता पार्टी के जो जो वोट हैं वो बिल्कुल कहीं पे आप देख सकते हैं, कहीं डिस्ट्रीब्यूट नहीं होंगे वो। भारतीय जनता
आपने आपने अपने वाले अपने बना लिए हैं।
नहीं, हमने अपने नहीं बनाए हैं। आप देख लीजिए सैनी समाज तो बढ़ चढ़ कर हर बार जो भारतीय जनता पार्टी को वोट करता है और अभी भी अपना मत का प्रयोग भारतीय जनता पार्टी के हक में ही करेगा। इसके लिए हम आप लोगों को आश्वस्त कर देते हैं, बिल्कुल हमारे वोटों का डाइवर्जन नहीं होगा।
चुनाव जीतने के लिए कई बार ऐसा होता है कि सैनी कहीं ना कहीं इस तरीके से समीकरण बन जाते हैं कि सैनी सैनी के खिलाफ हो जाते हैं और, और, और स्थितियां वो भी देखने को मिल रही हैं कि Kaliyar Vidhansabha में एक सैनी दूसरे सैनी के कहीं ना कहीं काट करने की कोशिश कर रहा है कि टिकट मिले, टिकट मिले, टिकट मिले।
नहीं नहीं, हमारा सैनी समाज सब लोग एकत्रित है और सैनी समाज के लोग सब जगह एक जगह रहते हैं। वो तो लोग जो हो भ्रमित करने का काम करते हैं। सैनी समाज हमेशा भारतीय जनता पार्टी के हक में वोट करता है नब्बे परसेंट, और कोई सी सैनी समाज के किसी आदमी में कोई द्वेष वाली भावना नहीं है। सब एक दूसरे के छोटे बड़े भाई हैं और जिसको भी टिकट में, जिसको भी भारतीय जनता पार्टी काम करने का मौका देगी, उस सब लोग के लिए हमारा प्रत्याशी कमल का फूल है। हमें कमल के फूल को लेके जिता, ले जिताना है और कमल के फूल को ही हम इस बार हम जिता के ले जाएंगे। इसके साथ साथ मैं आपको आश्वस्त कर देता हूँ कि मतदाता सर्वप्रिय होता है और मतदाता जो भी पार्टी का वो निर्णय होगा, पार्टी जिसको भी यहाँ पर जिताऊ कैंडिडेट समझेगी, किसी को भी जिताऊ, जिसको भी कमल का सिंबल दे देगी, उसी के साथ में हम सब लोग रहेंगे और उसी को लोग हम इस बार यहाँ से साठ पार के नारे में जिता कर भेजेंगे।
दो बातें निकल करके आई हैं, एक मतदाता सर्वोपरि है, दूसरा पार्टी जिसको मजबूत समझेगी, जिसको जो व्यक्ति चुनाव निकाल सकता है ऐसा समझेगी। इशारा आप अपनी तरफ करना चाह रहे हैं या किसी किसी और की तरफ इशारा करना चाहिए, ये बता दीजिए जरूर आप।
ये हमारी तरफ इशारा नहीं है, ये तो हमारे ये तो हमारे केंद्र नेतृत्व, हमारे शीर्ष नेतृत्व का काम है कि वो किसको जो है यहाँ पर किसकी ड्यूटी लगाती है और किस आदमी को यहाँ पे उस प्रयोग में लाती है कि आप लोग जो जाके कमल का फूल का सिंबल लेके और अपना जो चुनाव में जाएं, तो हम सब लोग उसी के साथ हैं।
कहीं तो इशारा होगा,
सब लोग उसी के साथ हैं।
चलिए, भारतीय जनता पार्टी के लोग कहीं ना कहीं इस बात का ज़िक्र तो हमेशा करते रहते हैं, और भी लोगों से मैं ज़रूर चर्चा करूँगा। अरुण सैनी जी हैं, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि क्या लगता है आपको कि ये जो कार्यक्रम हो रहे हैं, इस कार्यक्रम के पीछे का उद्देश्य तो सिर्फ और सिर्फ इतना ही है ना कि किसी भी तरीके से चुनाव जीता जाए।
देखिए, ये जो सम्मेलन आप देख रहे हैं, इसमें हर वर्ग हर वर्ग का व्यक्ति आया हुआ है। ये ये दिखाता है कि भारतीय जनता पार्टी की लोकप्रियता कितनी है और हर प्रत्येक वर्ग का व्यक्ति भारतीय जनता पार्टी से जुड़ना चाह रहा है और यहाँ से इस बार निश्चित रूप से कमल का फूल खिलेगा।
तो एक व्यक्ति अगर जुड़ता तो आपको OBC Sammelan कराने की जरूरत नहीं पड़ती। आप, आप जो है सर्व समाज की बात करते हैं एक साथ, ओबीसी में बहुत सारे समाज आते हैं, लेकिन आप, आप पर्टिकुलर किसी एक सेगमेंट की बात नहीं करते ना। आप कहते हैं भाई ठीक है, मैं, मैं इससे अच्छा आप नॉर्मल कार्यक्रम करा लेते, आप कोई रैली परिवर्तन, को, कोई परिवर्तन यात्रा करा लेते या रैली कोई करवा लेते।
नहीं नहीं, देखिए अभी अ, मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये सब हमारे एक भारतीय जनता पार्टी संगठन के कार्यक्रम चलते रहते हैं और इससे पहले आपने देखा विजय संकल्प रैली चली थी, तो कोई ऐसा नहीं है कि ये ये हमारे एक संगठन के कार्यक्रम है, हमेशा चलते रहते हैं।
टिकट की क्या स्थिति लग रही है Kaliyar Vidhansabha में? टिकट की क्या स्थिति लग रही है? दूसरा, जीतने की संभावना कितनी लग रही है आपको?
देखिए मैं आपको असो
अभी तक, अभी तक कोई जीता नहीं, इस वजह से पूछ रहा हूँ, एकदम बिल्कुल स्वाभाविक तौर पे एकदम रियलिस्टिक फॉर्म में मैं जाना चाहता हूँ जवाब।
देखिए पत्रकार साहब, इस बार निश्चित रूप से यहाँ से कमल का फूल खिलेगा और हमें विश्वास है कि संगठन जो है यहाँ से मजबूत व्यक्ति को टिकट देंगे।
मजबूत व्यक्ति का मतलब कोई इशारा नहीं करना चाहेंगे आप, मजबूत व्यक्ति कौन? अभी तक कमजोर को, अभी तक कमजोर को दिया, अब किसी मजबूत को देगा, इशारा किसकी तरफ है?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। मजबूत
आप, आप अगर इस बार मजबूत को देगा तो मतलब कोई ना कोई कमजोर था, साफ साफ बात है।
मेरे कहने का मतलब ये है कि मजबूत हम लोग मेहनत कर रहे हैं ना।
नहीं, ये कहने का मतलब नहीं, आपने साफ तौर पे कहा किसी मजबूत को टिकट मिलेगा, तो मजबूत का मतलब कौन, इशारा क्या है, किधर है, ये बताओ।
देखिए मजबूत वो होता है जो काम कर रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक व्यक्ति काम कर रहा है इस रूप से।
कोई बात नहीं, जवाब जैसा भी है, आप कितने संतुष्ट होते हैं ये आप बैठ करके सोचिए। मेरा काम है सवाल करना, मैं सवाल कर रहा हूँ। हाँ जी, क्या, क्या लगता है आपको कि मतलब किसको, किसको टिकट होगा, किसी मजबूत को टिकट होगा, ऐसा बता रहे हैं ये? मजबूत का मतलब कौन?
टिकट तो अखिलेश जी भारतीय जनता पार्टी में कमल का फूल ही सर्वोपरि है। कमल के फूल के निशान पे ही हाँ फोकस करके जितने पदाधिकारी है होते हैं ना, उस पर फोकस रखते हैं। कैंडिडेट का कोई विशेष महत्व नहीं होता भारतीय जनता पार्टी।
कैंडिडेट कोई महत्व नहीं है।
हाँ कैंडिडेट
अगर कैंडिडेट का महत्व नहीं तो चुनाव हारते क्यों हैं? पार्टियां क्यों कैंडिडेट पे ज्यादा जोर देती हैं, ये कैंडिडेट अच्छा है, वो कैंडिडेट अच्छा है, क्यों कैंडिडेट आपस में लड़ते हैं?
चुनाव हारना तो देखो भाई साहब, कहीं ना कहीं उन्नीस बीस कमियाँ रह जाती हैं। हम उसको कुछ कमी रही होगी जो हम पिछली बार हारे थे और इस बार पिछले दस साल से कांग्रेस के फुरकान विधायक द्वारा यहाँ पिछले दस साल में कोई विकास कार्य नहीं हुआ, जो कि जनता अच्छी तरह जान चुकी है इस बार ना। और जनता ने राय बना ली है कि इस बार भारतीय जनता पार्टी को ही यहाँ से विजय दिलानी है और भी वो भी भारी मतों ही उसे, क्योंकि पिछले दस साल से भारतीय जनता पार्टी के यहाँ जितने प्रत्याशी जो तैयारी कर रहे हैं या पदाधिकारी है, सभी लग के ना ग्राउंड पे जाके कार्य कर रहे हैं। जो जो भारतीय जनता पार्टी द्वारा योजनाएँ चलाई जा रही हैं, उनको सभी को ग्राउंड तक पहुँचा है।
कोई बात नहीं है कि भाई ज़ाहिर सी बात है, भारतीय जनता पार्टी के सभी ऐसे ऐसे कार्यकर्ता यहाँ पर जो कि चुनाव जिताने या चुनाव जीतने दो दो काम के लिए ज़रूर एकत्रित हो जाते हैं। मैं ये जानना चाहता हूँ कि इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है?
इस कार्यक्रम का उद्देश्य जो है लोगों को जोड़ना, जो पिछड़ा वर्ग है हमारा, पिछड़ा समाज है, उन सबको साथ लेके चलना और भारतीय जनता पार्टी को एक साथ सभी को जोड़ के एक साथ यहाँ से अपने प्रत्याशी को विजय बनाना।
मैं एक सवाल है आपसे कि ये पिछड़ा वर्ग को जोड़ने के लिए तो कर लिया आपने, क्या सामान्य वर्ग के लोग या अनुसूचित जाति जनजाति के जो लोग हैं उनको नहीं जोड़ना है?
और जो दूसरी सरकारें होती थी वो क्या करती थी, जो हमारे पिछड़ा वर्ग होता था या जो हमारा जिन पे कोई भी सरकार ध्यान नहीं देती थी, भारतीय जनता पार्टी उन वर्ग को आगे लाके उनको सारी सुविधाएँ देके उनको साथ लेके चलने का काम कर रही है। जबकि
अगर साथ है तो ऐसे ऐसे अलग अलग जातीय समीकरण के आधार पर सम्मेलन करने की आवश्यकता क्यों है? इधर एक तरफ़ सैनी समाज सम्मेलन कर रहा है, एक तरफ़ ओबीसी पिछड़ा वर्ग सम्मेलन हो रहा है, कारण क्या है फिर? या सबको का मतलब सबको रखिए, अलग अलग जातिगत व्यवस्थाओं के आधार पर करने की ज़रूरत ही नहीं है फिर तो।
देखिए, जो जो सैनी समाज का सम्मेलन है वो सैनी समाज का है, ये पिछड़े समाज का है। ओबीसी मोर्चा ये भारतीय जनता पार्टी का एक शाखा है, एक हाथ है जो उसको साथ लेके जोड़ने में हेल्प कर रहा है। ये कोई अलग जाति नहीं है।
बीजेपी नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल समाज है। मैं कह रहा हूँ कि यानी कि एक समाज मतलब आप क्या कर रहे हैं भाई, आपका एक वर्ग है भारतीय जनता पार्टी का, उस वो वर्ग इकट्ठा इकट्ठा होकर के काम करने की कोशिश कर रहा है या उसको लेकर के बात कर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं समस्या ये भी देखने को मिल रही है ना कि हर एक पार्टी अलग अलग जातियों को अपने अपने पक्ष में करने के लिए अलग अलग कार्यक्रम कर रहा है। क्यों नहीं? आप सैनी समाज तो कर रहा है ना, सैनी समाज का सम्मेलन हो रहा है तो यानी कि और, और वहाँ पर वहाँ पर हरीश रावत जी की प्रतिमा है, आपको पता है सब कुछ, सारे फोटोग्राफ्स लगाए जा रहे हैं, कांग्रेस पार्टी का भी कार्यक्रम वो दिख रहा है एक तरीके से। तो कारण तो यही है ना कि हर एक पार्टी का काम सिर्फ और सिर्फ इतना है कि किसी भी तरीके से भाई वोटर्स को लुभाया जाए, वोटर्स को समझाया जाए, वोटर्स अपने पास आ जाए और प्रॉफिट मिल जाए।
ठीक है, देखिए होता क्या है, दूसरी पार्टी क्या कर रही है क्या नहीं कर रही, हमें पता लगा था कि सैनी समाज का सम्मेलन है वहाँ पे, बट हमें उससे मतलब नहीं है। हमारा काम है कि अपनी एक
जब जब दूसरी पार्टी, जब कांग्रेस पार्टी या अन्य कोई पार्टी जब कोई काम गलत कर देती है तब तो आपको मतलब होता है कि कांग्रेस पार्टी ने क्या किया। और कांग्रेस पार्टी अगर कुछ काम कर रही है, मैं वो बोल रहा हूँ तो आप कह रहे हैं कि उस पर बात ही नहीं करूंगा मैं।
नहीं, मैं बात करने के लिए तैयार हूँ ना, मैं बात करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन होता क्या है कि कांग्रेस पार्टी तो हमेशा ही ये काम करती आई है कि जो हमारे दबे कुचले वर्ग के लोग हैं उनको कभी उन्होंने आगे बढ़ने का मौका नहीं दिया। लेकिन भारतीय जनता पार्टी जो है, जो जिन पे कभी किसी ने ध्यान नहीं दिया है, उनको भी आगे लेके, और जो ऊपर के जो जिनकी आप बात कर रहे हैं कि उन जातियों की, वो तो साथ में चल ही रहे हैं, इनको भी साथ में लेके चलने का काम कर रही है। अब देखिए, अब जो हमारे जो यशस्वी प्रधानमंत्री जो है, उन्होंने अभी भी जितने ओबीसी वहाँ पे जो अपने जो कैबिनेट में लिए हैं, कैबिनेट उसमें सत्ताईस लोग जो हैं ओबीसी से लिए हैं। तो ये
मैं यही तो जानना चाह रहा हूँ कि पार्टियों का काम किसी न किसी तरीके से, पार्टियों का काम किसी न किसी तरीके से ये साधना होता है, जातीय समीकरण के आधार पर चीज़ों को सेट करना होता है ताकि सरकार बनी रहे, सरकार चलती रहे। हाँ या ना, बस जवाब चाहिए आपका।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी का
बात भारतीय पार्टियों की बात कर रहा हूँ मैं। क्या भारतीय जनता पार्टी में अगर ऐसा नहीं होता तो मोर्चा बनाने की ज़रूरत ही नहीं थी। आपको अनुसूचित मोर्चा बनाने की ज़रूरत नहीं है, आपको ओबीसी मोर्चा बनाने की ज़रूरत तो नहीं है, आपको महिला मोर्चा बनाने की ज़रूरत नहीं है। आपका आपका ये सारे मोर्चा बनाने का मतलब साफ़ साफ़ होता है यही चीज़। और यही चीज़ मैं देख रहा हूँ कांग्रेस पार्टी में। तो मैं ये जानना चाहता हूँ सिर्फ़ और सिर्फ़ एक लाइन में, हाँ या ना में, एक हाँ या ना नाम में मुझे चाहिए कि क्या पार्टियों का काम ये सब चीज़ें करके अपनी वोट की व्यवस्था को मज़बूत करना है या नहीं है?
देखिए, ये चीज़ मैं बिल्कुल नहीं मानूँगा कि ये जो है हम चुनाव इस ऐसे करके जीत पाएँगे। चुनाव क्या होता है, चुनाव नहीं करते, नहीं नहीं, हम बीजेपी वाले नहीं करते।
बीजेपी वाले नहीं करते, लेकिन देखना पड़ेगा कौन करता कौन नहीं करता, लोगों से भी बात करूँगा मैं।
नहीं देखिए, जो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी काम कर रहे हैं, हर वर्ग के लिए काम किया उन्होंने, मुस्लिम समाज के लिए भी काम किया है। और जो योजनाएं आई हैं वो योजनाएं एक व्यक्ति के लिए नहीं, वो देश के 135 करोड़ लोगों के लिए योजना बनती है, चाहे वो उज्ज्वला योजना है, चाहे वो जनधन खाता योजना के माध्यम से लाभ है, और चाहे वो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि है, हर व्यक्ति को उसका लाभ मिल रहा है। नरेंद्र मोदी जी ने इन सात वर्षों में जो हर वर्ग के लिए काम किया है, हर व्यक्ति के लिए काम किया है और देश का विकास किया है, देश के लोगों का जीवन सरल करने का काम किया, उनकी जो समस्याएं थी, जो लंबे समय से समस्याएं थी, उन समस्याओं को एक एक करके उसका निराधार किया है। हर व्यक्ति उसका प्रशंसा कर रहा है और हर व्यक्ति के मन में आज नरेंद्र मोदी जी के प्रति एक श्रद्धा का भाव है, जो मिलकर के आदरणीय पुष्कर सिंह धामी और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ उत्तराखंड का विकास किया है। लोगों के अंदर एक उत्साह है और लोग डट करके अब की बार फिर पुष्कर सिंह धामी के नेतृत्व के अंदर यहाँ पर सरकार बनाएंगे और हर वर्ग के लिए काम किया है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास।
भारतीय जनता पार्टी Kaliyar Vidhansabha, Kaliyar Vidhansabha को जीतेंगे कैसे? क्योंकि कई बार यहाँ पर जब टिकट होता है तो भारतीय जनता पार्टी के ऐसा भी कहा जाता है कि एक कार्यकर्ता ही एक दूसरे को हराने का काम कर देते हैं। और पिछले दस साल से आप कह रहे हैं कि सात साल से बहुत अच्छा काम कर रहे हैं हम, लेकिन पिछले दस साल से अभी तक कोई भी ऐसी स्थिति नहीं बनी।
नहीं देखिए, उसके अंदर क्योंकि टिकट तो एक व्यक्ति को मिलना है और सब मिल करके सब मिल करके उसके अंदर सब मिलकर के काम करेंगे और उसका प्रयास हम सब मिलकर के करेंगे कि कोई व्यक्ति इधर ना जाए।
तो कहीं ना भी इसका नुकसान होता है।
और हमारा ये टारगेट है कि हम यहाँ से जो पिरान कलियर सीट है इसको निकालेंगे और मिलकर के निकालेंगे, कोई यहाँ पर किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है।
सर काफ़ी सारे समाज के लोग बाग कांग्रेस में शामिल हो गए हैं।
अब सब आ जाएगा, नोटिफिकेशन हो गया, ऊपर से जब ये बिल ओबीसी आयोग बनाया और उसको संवैधानिक दर्जा दिया और आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने स्पष्ट रूप से ये बात कही है कि सताईस प्रतिशत का हक ओबीसी समाज का और वो मिलेगा।
सर भारतीय जनता पार्टी अनुशासित पार्टी है।
सर काफ़ी सारे समाज के लोग बाग कांग्रेस में शामिल हो गए उसके लिए क्या कहेंगे?
मैं कह रहा हूँ भारतीय जनता पार्टी अनुशासित पार्टी है। ऐसा कहा जाता है कि भाई यहाँ पर समय प्रबंधन मैटर करता है और समय प्रबंधन के अनुसार सब कुछ चलता है। तो ये जो डिले हुआ कार्यक्रम इसके विषय में क्या कहना चाहेंगे?
हाँ वो देखिए, इससे पहले क्योंकि एक कार्यक्रम था, मैंने सभी कार्यकर्ताओं से इस बात को लेकर के भी रियलाइज किया है कि हम लेट हुए हैं और काफ़ी लेट हुए हैं, चार घंटे के करीब लेट हुए हैं
जी।
सर
और क्योंकि पीछे कार्यक्रम थे, उस कार्यक्रम के कारण थोड़ी देरी हुई।
सर यहाँ पर सर काफ़ी सारे समाज के लोग सर कांग्रेस में शामिल हो गए तो क्या करेंगे?
कहीं ऐसा तो नहीं?
वोट बैंक तो ऐसे डिफरेंट हो जाएगा। सैनी समाज के लोग बाग जो यहाँ पे थे पहले भारतीय जनता पार्टी में वो कांग्रेस का समर्थन दे चुके हैं।
देखिए, भारतीय भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता, कोई समर्थक, कोई फॉलोअर एक भी कांग्रेस पार्टी के कांग्रेस कांग्रेस पार्टी एक डूबता हुआ जहाज है।
तो कहीं ना कहीं वोट बैंक तो टूट जाएगा सर। सर सर आज ही ज्वाइनिंग हुई है सर। सर सैनी समाज का कहना यह है कि
जिस प्रकार से मैं आपको बताना चाहूँगा कि 2019 के अंदर देश की जनता ने कांग्रेस को विपक्ष में बैठाने का काम किया था, विपक्ष का नेता बना था और जब 2019 का चुनाव आया तो उसके अंदर कांग्रेस को विपक्ष का नेता भी देश की जनता ने स्वीकार नहीं किया। तो आप लोगों के सामने कांग्रेस डूबता हुआ जहाज है यहाँ पर।
सर कांग्रेस पार्टी साठ पार बोल रही है।
पिछड़ा वर्ग सम्मेलन हुआ पिरान कलियर में, इसको इससे कुछ फ़ायदा होगा भारतीय जनता पार्टी को या सिर्फ़ और सिर्फ़ बस बटोर? अच्छा मैं ये जानना चाहता हूँ, ये वोटर्स को बटोरने का काम है क्या, मतलब पिछड़ा वर्ग सम्मेलन करके इस तरीके से?
देखिए, आप भी जानते हैं, सब जानते हैं कि हमारे देश में पिछड़ा वर्ग साठ प्रतिशत है। उस समाज को अपने संगठन के किए हुए कार्य, अपनी सरकारों के किए हुए कार्य से, से अवगत कराने के लिए ये कार्य किया गया। इस पर चूँकि अपना जो हमारा, हमने तो सबका साथ, सबका विकास लेकर के हम चले हैं।
फिर क्रॉस क्वेश्चन ये है मेरा कि अगर सबका साथ सबके विकास की बात करते हैं, आपने कहा कि साठ प्रतिशत पिछड़ा वर्ग है, तो कहीं ना कहीं वो साठ प्रतिशत को टारगेट करने के लिए तो ऐसे सम्मेलन और ऐसे आयोग बनाए जाते हैं, ऐसे सिस्टम बनाया जाता है।
हमारे प्रधानमंत्री जी ने बहुत सारी ऐसी योजनाएँ बनाई हैं। पिछड़ा का अर्थ तो आप समझते होंगे कि शैक्षिक रूप से, आर्थिक रूप से वो समाज पिछड़ा हुआ है और हमारे किसान के लिए, मजदूर के लिए, महिलाओं के लिए, बालकों के लिए जो योजनाएँ बनाई ही नहीं है बल्कि ज़मीन पर उतारी है और उनसे लाभान्वित भी हो रहे हैं, तो उन सबको उनसे अवगत कराने के लिए, उन्हें बताने के लिए, क्योंकि हमने काम किया है पाँच वर्ष में, हमने पलायन नहीं किया, हमने झूठी बातें नहीं की, जो वादे किए उनको निभाया और आगे भी निभाने के लिए हम हर तरह से प्रयासरत हैं और कार्य करेंगे। ये अपने समाज को, अपनी जनता को बताने की आवश्यकता है ये समय, चूँकि विधानसभा का चुनाव करीब है तो याद दिलाना है, बताना है और उन्हें ये बताना है कि सरकार पहले भी आपके साथ थी, आज भी है और भविष्य में भी रहेगी।
चलिए चलिए, मैं ये जानना चाहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी महिलाओं का सम्मान करती है क्या? इस पूरे ग्यारह विधानसभाएँ हरिद्वार जिले की हैं, उस पूरे विधानसभा में से किसी महिला को टिकट होगा या नहीं होगा?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि मैं संगठन की आज से नहीं, इस नीति से सदा सहमत रही हूँ। आप मुझे बताइए, हमारा सत्तर बहत्तर साल का स्वतंत्रता का काल चल रहा है, उसमें इतनी सशक्त भूमिका में महिलाएँ कभी रही? वित्त मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय और विदेश मंत्रालय।
मैं, मैं जब भी बात कर मैं मैं जब भी बात करता हूँ जब लोकल बॉडीज़ की बात करता हूँ, लोग नेशनल की बात करते हैं, जब मैं नेशनल की बात करता हूँ कई बार लोग लोकल बॉडीज़ की बात करते हैं। मैं सिर्फ लोकली मैं हरिद्वार जिले की बात कर रहा हूँ, हरिद्वार जिले की बात कर रहा हूँ सिर्फ कि क्या क्या इस इस, इस
तो मैं आपको मैं एक बात बताऊँ कि आप जिस विधानसभा में खड़े हैं, यहाँ की मंडल अध्यक्ष भी महिला है।
मैं टिकट की बात कर रहा हूँ।
और संगठन को टिकट का निर्णय लेना है, जो टिकट के लिए सक्षम है, जो अच्छे से अपने समाज की बात को विधानसभा में उठा सकता है, उसके लिए भारतीय जनता पार्टी महिला और पुलिस का पुरुष का आकलन नहीं करती।
वही है कि जो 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 सीट निकाल सकता है उसको उसको टिकट देने का काम किया जाएगा।
बिल्कुल किया जाएगा।
Kaliyar Vidhansabha को जीतने की स्थिति कितने प्रतिशत लग रही है आपको?
मुझे तो शत प्रतिशत।
सभी विधानसभाओं में ओबीसी मोर्चे के सम्मेलन करिए। यह आप अखिलेश जी, आप जानते हैं कि यह चुनावी वर्ष है और चुनावी वर्ष में ये सभी पार्टियाँ करती हैं। हमारी पार्टी ने भी ये एक संदेश ओबीसी मोर्चे को देने के लिए यह कार्यक्रम किया कि विधानसभा इस बार जो है वह कमल का फूल खिलाएगी और विधानसभा में हमारा प्रत्याशी जीत कर जाएगा।
कैसे कमल का फूल खिलाएगी जब भारतीय जनता पार्टी के लोग ही कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करते रहेंगे इस आधार पर, वो भी खासतौर पर सैनी सैनी समाज के लोग जब तक कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करते रहेंगे उस आधार पर आप जीत जाएँगे?
ऐसा है, सैनी समाज के पाँच चार लोग अगर भारतीय जनता पार्टी छोड़कर कांग्रेस में चाहेंगे तो क्या उनसे मतलब जो है विधानसभा आ जाएंगे हम? भाई जो जो सैनी समाज के लोग हैं, जैसे प्रेमचंद सैनी है, साहब सिंह सैनी बाहर का नेता है, वो यहाँ आकर जो है राजनीति कर रहा, तो उसका उसको हमारा सैनी समाज मान ही रहा। और वो जो है बाहर से ला के अगर मतलब यहाँ मीटिंग कर रहा था, उसका कोई उद्देश्य जो जो है उसका उद्देश्य वो कांग्रेस के लिए है, वो बिल्कुल फैला है यहाँ।
भारतीय जनता नहीं नहीं मैं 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 ये जानना चाहता हूँ प्रेमचंद सैनी और साहब सिंह सैनी जी, नहीं नहीं दो लोग दो लोग दो लोग दो लोग दो लोग कुछ दो लोग का जनाधार कुछ भी नहीं है आप ये कहना चाह रहे हैं।
प्रेमचंद सैनी जी आज आज चले गए, वो, वहाँ कांग्रेस में
कोई मतलब नहीं है वो दो चार लोग जान से कोई कोई अस्तित्व नहीं है।
पहले भी था यहाँ, चूँकि प्रेमचंद सैनी यहाँ के रहने वाले नहीं, अखिलेश जी प्रेमचंद सैनी जो है कपूरी गांव के रहने वाले हैं, जिला सहारनपुर के। उनका और उनके ऊपर इतने आरोप लगे हैं, वो तो वैसे ही कांग्रेस में चलेगा। उनका यहाँ ना कोई पहले आधार था ना अभी आधार है।
जब तक वो बीजेपी में थे तब तक सही थे तब तक सबके स, स, तब तक कहीं ना कहीं हाँ?
हमने उनका समर्थन तब भी नहीं किया, हमने उनका समर्थन तब भी नहीं किया कि जो गलत आदमी है वो गलत है, कोई भी हो।
चलिए देखना ये होगा कि भाई क्या होगा और वहाँ की जो तस्वीर है वो भी हम आपको ज़रूर दिखाएंगे। सर अब ओबीसी की बात करूंगा मैं, सैनी समाज की बात नहीं करूंगा क्योंकि जो जो व्यक्ति जिस चीज़ का प्रतिनिधित्व कर रहा होता है उसी से उस, वो सवाल किया जाए तो बेहतर है। ओबीसी समाज को इकट्ठा करने का काम किया जा रहा है Kaliyar Vidhansabha में।
धन्यवाद जी आपका। हाँ, ओबीसी समाज दरअसल क्या है कि यह आंकड़े भी बताते हैं कि पूरे ज़िले हरिद्वार में ओबीसी काफ़ी बाहुल्य संख्या में ओबीसी समाज यहाँ पर जो है रहता है। तो इसी के मध्य भी प्रत्येक विधानसभा में ओबीसी समाज को इकट्ठा करने का काम भारतीय जनता पार्टी कर रही है। और आज विधानसभा पिरान कलियर में सर्व ओबीसी समाज की लगभग पंद्रह से बीस समाज ओबीसी के इस विधानसभा में निवास करते हैं। सभी लोगों ने अपने नेताओं को सुना और माननीय नरेंद्र मोदी जी की जो योजनाएं इस समय चल रही हैं, जो विश्व गुरु बनाने का उनका जो लक्ष्य है और जो एक उन्होंने जी, जीते जीत जी, जी उन्होंने जो दिन भर जैसे रात वाला सपना कई बार कहते हैं सपना नहीं होता, लेकिन जो साकार होता हो, जो दिन में सपने देखते हैं वो साकार होते हैं। उन्होंने जो दिन में खुली आंखों से सपना देख रखा है उसको साकार करने का कार्य यहाँ ओबीसी समाज मिलकर एकजुट होकर अपने प्रिय नेताओं को यह आश्वासन देना चाहता आज इस रैली के माध्यम से, इस एक सम्मेलन के माध्यम से कि ओबीसी समाज किसी भी पोजीशन में अलग नहीं है। ओबीसी का सर्व समाज सिर्फ एक कमल के फूल को जानता है, उसमें टिकट चाहे किसी को भी मिल जाए, टिकट किसी भी समाज को मिल जाए, लेकिन वो कमल के फूल के लिए काम करेगा। और यहाँ से भारतीय जनता पार्टी कमल के फूल को बहुत भारी मात्रा से पूरे जिले हरिद्वार में रिकॉर्ड वोटों से जिताकर भेजेगा।
मैं एक ही सवाल करूंगा आप लोगों से और वो समझता हूँ कि उसी एक सवाल का जवाब मैं आप सभी लोगों से चाहूँगा कि ये जो पार्टियां हैं, कांग्रेस की बात करूं या बीजेपी की, सभी पार्टियों में अलग अलग वर्ग बन जाते हैं, ओबीसी वर्ग, अनुसूचित वर्ग, सर सभी बने रहते हैं, या कांग्रेस पार्टी का भी है, बीजेपी का भी है। तो कुल मिलाकर के जो पार्टियों का उद्देश्य है वो अलग अलग समाज को साथ करके सत्ता हासिल करना है, यही है।
भारतीय जनता पार्टी ने दरअसल ये बिल्कुल कोई किसी से छिपी नहीं है। भारतीय
मैं मैं ये कह रहा हूँ, सत्ता हासिल करना ही उद्देश्य है ना।
भारतीय जनता पार्टी ने सत्ता की बात छोड़िए, भारतीय जनता पार्टी पार्टी ने जब से सत्ता में आई है और जितने भी ओबीसी सर्व समाज या कोई सा भी समाज हो, सबके लिए ज़मीन से, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का जो कार्यकर्ता बूथ की लड़ाई लड़ता है, नीचे से आदमी की जो समस्या है, चाहे वो विकास की हो, चाहे वो चिकित्सा की हो, चाहे सुरक्षा की हो, किसी भी तरह की हो, चाहे खेत खलियानों की हो, हर समस्या से अवगत भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता रहता है और उनके नेता समय समय पर आकर जो है जनता की सुध लेते हैं। जो है यही इस समय आपके सामने जो प्रमाण है वो ये बिल्कुल साक्ष्य बिल्कुल सामने आपके हैं कि जो चीज़ें जो यहाँ के लोगों को समस्या, अगर आज अपना शीर्ष नेतृत्व तो एक ओबीसी समाज का हमारा प्रदेश का उपाध्यक्ष के रूप में जो आज आया है तो उसने सबकी समस्याएं भी, जब आदमी आत्मसात होता है तो समस्या भी फिर सुनने को तैयार रहता है और समस्या बताने के लिए भी कार्यकर्ता और नेता तैयार फिर रहते हैं। तो मैं आपके माध्यम से मैं यही कहूँगा कि जितने आज यहाँ से ओबीसी सर्व समाज के लोग आज इस बैठक में शामिल हुए, इस परिवार की एक बैठक थी विधानसभा की, मैं उनको सबको आपके माध्यम से उनको सबका आभार करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ। और आपकी मीडिया ने यहाँ लगातार ढाई घंटे इतनी मेहनत के साथ सबको सुना और इसका क्योंकि आप चौथे आप स्तंभ के एक पहरेरी हैं और आप अपनी कलम से, आप अपने सोशल मीडिया के माध्यम से यह सब चीज़ जन जन तक पूरे प्रदेश में पहुँचाएंगे। मैं उसका फिर एक बार आपका हृदय से नमन करता हूँ।
धन्यवाद। मैं ये जानना चाह रहा हूँ Kaliyar Vidhansabha में क्या होने वाला है इस बार, बस दो दो लाइन, क्या होने वाला है?
Kaliyar Vidhansabha बीजेपी जीतेगी इस बार।
बस कह करके या सच में जीतेगी?
सच में जीतेगी, सच में जी, सच में जीतेगी।
कोई आधार बता दीजिए आप।
नहीं, आधार आधार किस रूप में?
आधार का मतलब कोई ऐसा ग्राउंड मैं जानना चाहता हूं जिससे ऐसा लगे दर्शकों को भी कि Kaliyar Vidhansabha भारतीय जनता पार्टी जीतने वाली है, क्योंकि अभी तक की स्थिति तो ऐसी थी जब तक शहजाद जी लड़ा करते थे तब तक तो भारतीय जनता पार्टी जीती नहीं और वहाँ से एक वोट पूरा चला गया। ऐसा ऐसा जब हम ग्राउंड पर जाते हैं तो ऐसा मुझे सुनने को मिलता है जो मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
कभी भी इस विधानसभा को हम ज़्यादा मतों से नहीं हारे हैं। अब इस, इस बार पूरा कर देंगे।
लेकिन हारे हैं ना? चलो <laughs> क्या लगता है?
ठीक है, जीतेंगे पक्का।
चलो जीतने की उम्मीद, यही उम्मीद है जो कहीं ना कहीं पार्टी के जो लोग होते हैं, कार्यकर्ता होते हैं, उनको एकत्रित किया रहता है। देखना ये होगा कि Kaliyar Vidhansabha में क्या होगा। ये सारी सारी जो अपडेट्स हैं, सारी जानकारियाँ आपको the Newswala Network पर लगातार मिलती रहेगी, जैसा आपको मिलती रही है। The Newswala Network को आप फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद आपका।